हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Zomato के स्टॉक के बारे में। फ्रेंड्स, Zomato के स्टॉक में आप सभी लोगों को आज एक फ्लैट कामकाज होता हुआ देखने को मिला, लेकिन दोस्तों स्टॉक ने अपनी ट्रेंड लाइन जो है, जो उसका प्रीवियस क्लोज है, उस क्लोज को आज के दिन ब्रेक नहीं किया। थ्रू आउट द डे दोस्तों स्टॉक एक पॉजिटिव ट्रेजेक्टरी में कामकाज करता हुआ देखने को मिला। स्टॉक आप कह सकते हैं कि थ्रू आउट द डे पॉजिटिव में कामकाज करने को देखने को मिला और क्लोजिंग भी दोस्तों लगभग एक प्रतिशत ऊपर आपको देखने को मिली है। सौ रुपए का दोस्तों रेजिस्टेंस लेवल, जो कि बहुत तगड़ा रेजिस्टेंस लेवल बनकर आ रहा है स्टॉक के लिए। अगर ये रेजिस्टेंस लेवल क्रॉस होता है तो दोस्तों एक सौ पाँच से एक सौ दस रुपए की जगह स्टॉक में बन सकती है। जानेंगे क्या होंगे कल के यानी दस फरवरी के इंटरडे टारगेट, स्टॉप लॉस और रेजिस्टेंस। तो वीडियो को एंड तक देखना है, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आज की मार्केट्स पर बात कर लेते हैं। तो दोस्तों गिरावट का सिलसिला जो है वो आज रुकता हुआ देखने को मिला है। मार्केट ने आज एक तगड़ी तेजी करके दिखाई है। Sensex, Nifty, bank Nifty, Nifty mid cap index, सभी इंडेक्स में लगभग एक एक डेढ़ डेढ़ प्रतिशत की तेजी आज आप लोगों को देखने को मिली है। स्टॉक के दोस्तों अपन टेक्निकल रेटिंग्स पर आ गए। टेक्निकली स्टॉक अभी वेरी बियरिश जोन में कामकाज करता हुआ देखने को मिल रहा है, क्योंकि दोस्तों एक सौ तीस से एक सौ चालीस रुपए के लेवल से स्टॉक लगभग नाइंटी फाइव रुपीज के लेवल्स पर आ गया है। दैट्स वाई दोस्तों वेरी बेयरिश जोन में स्टॉक कामकाज करता हुआ आप लोगों को देखने को मिल रहा है। स्टॉक के दोस्तों रेजिस्टेंस लेवल की बात करें तो दोस्तों गौर से सुनिएगा, नाइंटी फाइव रुपीज का एक रेजिस्टेंस, नाइंटी सिक्स रुपीज का एक रेजिस्टेंस और नाइंटी एट रुपीज का रेजिस्टेंस, ये तीनों रेजिस्टेंस आप गौर से देखिए, क्योंकि मुझे लगता है कि अगर ये रेजिस्टेंस क्रॉस होते हैं तो दोस्तों स्टॉक में एक तगड़ी तेजी बन सकती है। सपोर्ट लेवल्स की बात कर ले तो ninety one point six six support बनता है और एटी नाइन पॉइंट सेवन एक सपोर्ट बनता है। और दोस्तों ये सपोर्ट एक प्रॉपर आप कह सकते हैं सपोर्ट बनकर आए हैं, क्योंकि स्टॉक जब पिछली बार गिरा था तो इन्हीं सपोर्ट से स्टॉक में बाउंस बैक आया था और लगभग सौ रुपए तक की जगह Zomato के स्टॉक में बनती हुई देखने को मिली थी। आज के दिन दोस्तों फाइव ब्लॉक डील स्टॉक ने दिखाई है और स्टॉक दोस्तों फोर्टी फाइव परसेंट नीचे अपने फिफ्टी टू वीक हाई से कामकाज कर रहा है। तो दोस्तों definitely I think so buying position आपको बनानी चाहिए, क्योंकि स्टॉक ओवर करेक्टेड हो गया और OVERSOLD जोन में कामकाज करता हुआ देखने को मिल रहा है। स्टॉक के दोस्तों अपन पीयर्स की बात कर ले तो one ninety seven Paytm, Just Dial, Matrimony, S J S, Megashift जैसे बड़े बड़े दिग्गज इस फील्ड में कामकाज करते देखने को मिल रहे हैं। और आप देख सकते हैं पूरे आप मिले जुले काम कारोबार आप दोनों इनको सब स्टॉक्स में देखने को मिला है। तीन स्टॉक्स में पॉजिटिव में कामकाज हुआ है और तीन में नेगेटिव में कामकाज होता हुआ देखने को मिला है। स्टॉक के ओपन की बात करें तो नाइंटी फोर रुपीज फिफ्टी पैसे पर दोस्तों स्टॉक ने ओपन दिया है और लगभग नाइंटी फाइव रुपीज फिफ्टी पैसे, जी हाँ दोस्तों, पिचानवे रुपए पचास पैसे तक स्टॉक की तेजी करी है। फर्स्ट रेजिस्टेंस दोस्तों स्टॉक ने क्रॉस किया है लगभग, और आप देख लीजिए मैं आपको बोल रहा था लो देखिए नाइंटी थ्री रुपीज सिक्सटी पैसे का है, जो कि प्रीवियस ट्रेंड लाइन है ninety four fifty, ninety three fifty five, उसने इस लेवल को आज ब्रीच नहीं किया है और एक अच्छी तेजी करके दिखाई और अपने इन्वेस्टर्स को आप कह सकते हैं कि भरोसा दिलाया है कि Zomato के स्टॉक में भी तेजी हो सकती है। स्टॉक की क्लोजिंग पर आ गए नाइन्टी फोर रुपीज ट्वेंटी पैसे पर क्लोजिंग दी है, लगभग सत्तर पैसे की तेजी Zomato के स्टॉक में आप लोगों को देखने को मिली है विथ लगभग सत्तर लाख के वॉल्यूम। जी हाँ दोस्तों, सत्तर लाख शेयर्स आज Zomato के स्टॉक में ट्रेड हुए हैं और डेफिनेटली दोस्तों वॉल्यूम में भी अच्छी खासी तेजी बढ़ोतरी आप लोगों को देखने को मिल रही है। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं Zomato के इंट्राडे चार्ट्स पर और कल के और लॉन्ग टर्म के इंट्राडे टारगेट, स्टॉप लॉस और रेजिस्टेंस पर चर्चा करते हैं। तो फ्रेंड्स अपन Zomato के इंट्राडे चार्ट्स पर आ गए, नाइन्टी फोर रुपीज ट्वेंटी पैसे पर क्लोजिंग दिया है, बट यहाँ पर एडजस्टमेंट नहीं हुआ है, एज ऑफ नाइन्टी फोर रुपीज है। आप देख सकते हैं स्टॉक ने अपनी ट्रेंड लाइन जो है, जो इसका प्रीवियस क्लोज लेवल है, आज उसको टच तक नहीं किया है। आज पूरे दिन भर ये स्टॉक एक अच्छी खासी तेजी में देखने को मिला है, क्योंकि दोस्तों पिछले बीते दिनों से काफी ज्यादा गिरावट इस स्टॉक में देखने को मिल रही है। अगर पांच दिन के चार्ट की बात करें तो लगभग नाइनटी एट, नाइनटी नाइन रुपीज के लेवल्स पर स्टॉक आ गया था। उसके बाद से दोस्तों इसमें तगड़ी आपको मुनाफा वसूली देखने को मिल रही है। दैट्स वाई दोस्तों मुझे लगता है कि स्टॉक में जल्दी बाउंस बैक आपको देखने को मिल सकता है। एक महीने में अट्ठाईस परसेंट की गिरावट इस स्टॉक ने दिखा दी है। दैट्स वाई दोस्तों आप कह सकते हैं कि काफी सारे इन्वेस्टर्स का इससे भरोसा उठा है। तो दोस्तों आप लेवल्स की बात करते हैं, अगर आप कल के दिन इस लेवल पर बाइंग करते हैं नाइन्टी फोर रुपीज़ के आसपास, तो दोस्तों डेफिनेट आपको कल बाइंग करनी है। मुझे लगता है कल नाइन्टी सिक्स रुपीज़ तक का टारगेट आपको इंट्राडे में देखने को मिल सकता है। एज ऑफ आज के दिन इसमें पगड़ी तेजी देखने को तो नहीं मिली, बट फ्लैट क्लोजिंग देखने को मिल रही है। बट दोस्तों मुझे लगता है कल के दिन दो से ढाई प्रतिशत की तेजी Zomato के स्टॉक में आप लोगों को देखने को मिल सकती है। अब दोस्तों लॉन्ग टर्म टारगेट्स की बात कर लूँ तो दोस्तों लॉन्ग टर्म टारगेट्स अभी भी इंटैक्ट है। मुझे लगता है एक सौ डेढ़ सौ रुपये तक का टारगेट Zomato के स्टॉक में आप लोगों को देखने को मिलता है with in end of year. तो डेफिनेटली दोस्तों लॉन्ग टर्म के नजरिए से आप बाइंग कर सकते हैं, लॉन्ग टर्म में अच्छे रिटर्न Zomato का स्टॉक दे सकता है। तो दोस्तों दैट्स इट फॉर वीडियो. अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। Thank you friends for watching this video.